हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल kyp support। तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में दो बातें बताने वाला हूं। पहला ये है दोस्तों कि एम एस ऑफिस में offline आपको बिल्कुल भी इंटरनेट की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल offline तरीके से कैसे voice typing कर सकते हैं। ठीक है, पहला MS word में voice typing kaise kar सकते हैं। ठीक है, दूसरा आपको मैं ये बताऊंगा रिमोट तरीके से ऑपरेट करके स्लाइड को कैसे प्ले कर सकते हैं। ठीक है, तो प्रेजेंट यानी कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को आप रिमोट तरीके से अपने मोबाइल से कैसे प्ले करवा सकते हैं, तो ये दो बातें हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग सीखते हैं कि MS word में voice typing, वो भी offline voice typing kaise करते हैं। तो अब आपको voice typing kaise करना है, तो इसके लिए चलिए सबसे पहले हम अपना जो है MS word ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मैंने MS word ओपन कर लिया है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा MS word ओपन हो गया है। ठीक है, जब आपका MS word ओपन हो जाने के बाद आपको क्या करना है फ्रेंड, यहाँ पे आपको दिख रहा है एक कीबोर्ड का बटन दिख रहा है आपको, यहाँ पे कीबोर्ड वाले पे आप क्लिक कीजिए। जैसे आप कीबोर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए टाइपिंग करने के लिए आ गया। अब आप अपने फ़ोन में जब व्हाट्सएप पे जब आप voice typing यूज करते हैं, तो अगर आपके फ़ोन में ये voice typing सेटिंग नहीं है तो इसके लिए देखिए मैं अगर इतना बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो अगर आप voice typing फ़ोन में यूज करते हैं तो जो है आप ऐसा कर सकते हैं। तो मैं देखिए मैं यहाँ पे जो हमारा स्पेस बटन है मैं इसको प्रेस करके रखूँगा, उसके बाद यहाँ पे देखिए हमारा voice typing होना स्टार्ट हो गया है। और यहाँ पे जो भी मैं बोलूँगा ये टाइप होता जाएगा। यहाँ पे देखिए मैंने जो भी बोला, अब यहाँ से सेंड पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे से कर देंगे और जैसे यहाँ सेंड पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा जो है MS word में ये हमारा टाइप हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जैसे ही मैं सेंड पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए आ गया। अब फिर से हमको टाइप करना है तो फिर से हमको जो है इस, इस ये जो वॉइस का जो ये बटन है इस पे फिर से जो है हम जो भी चीज़ें करेंगे और फिर से देखिएगा मैं जो भी बोलूँगा यहाँ पे रिकॉर्ड होगा। तो चलिए फिर से मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ पहले अपने फ़ोन में। दोस्तों ये ट्रिक्स आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। देखिए यहाँ पे हमने ये टाइप करा और ये जो है टाइप हो गया है। अब यहाँ पे क्या करना है, सेंड पे क्लिक कर देना है। लेकिन सबसे पहले आपको यहाँ पे इसको स्टॉप कर देना, उसके बाद यहाँ पे सेंड पे आपको क्लिक करना है। तो इस तरह से आप जो भी बोलते जाएंगे, इस तरह से दोस्तों आप जो भी बोलेंगे वह टाइप होता जाएगा।
अगर यहाँ पे थोड़ा बहुत मिस्टेक होता है तो कीबोर्ड के जो है बैक स्पेस से आप इसे ठीक कर सकते हैं, बाद में थोड़ा बहुत जो भी। फिर से तो इस तरह से जो है आप अपने जो है पीसी में, हाँ यहाँ पे आपको बस एक बार आपको सिर्फ ब्लूटूथ कनेक्ट करके होता है, यहाँ पे आपको इंटरनेट की कोई ज़रूरत नहीं है। तो पहला ट्रिक तो दोस्तों ये था। दूसरा चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ, अब जो ये स्लाइड शो वाला, ठीक है, स्लाइड शो वाला कैसे होता है। चलिए पहले मैं एक जो है पावर पॉइंट अपना खोल लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हमने एक पावर पॉइंट अपना स्लाइड जो है ओपन कर लिया है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे जो है फ्रॉम बिगिनिंग पे जो है यहाँ पे मैं क्लिक कर लूँगा। अब इस पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, यहाँ पे स्टार्ट कीजिए स्लाइड को। अब जैसे ही ये स्लाइड प्ले होगा, ठीक है, तो ये देखिए हमारा स्लाइड क्या हो गया, प्ले हो गया। अब अगर इसे मुझे चलाना है तो देखिए यहाँ पे जो हमारा जो माउस वाला नहीं, ये दूसरा वाला जो स्लाइड प्ले करने वाला जो बटन था इस पर क्लिक करें। अब यहाँ पे देखिए एक बटन और है, इस बटन को अगर हम टच करते हैं फ्रेंड एंटर आता है, ठीक है, कि आप कोई चीज़ को हाईलाइट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए कंप्यूटर के पास देखिए ये एक नीला कलर का आ रहा है, तो इससे आप हाईलाइट कर सकते हैं, यानी आप बता यानी कि दर्शकों का ध्यान आप उसी पॉइंट पे ले जा सकते हैं। तो ये है, अगर आपको स्लाइड को आगे करना है तो यहाँ पे फ्रेंड आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आपको बस क्लिक करना है, यानी कि ये सारा जो भी स्लाइड प्ले करने का काम होगा ये आपका आपके फ़ोन से ही होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि यहाँ से हम जो है स्लाइड शो भी करवा सकते हैं और इस तरह से ये दोनों ट्रिक जो है आपके बहुत काम आता आएंगे। देखिए दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा अगर इस तरह से रिमोट तरीके से मतलब जो है कहीं पे किसी को करते हुए जब आप, तो आप ये सोचते होंगे कि यार ये इतना दूर खड़े होके ये जो है प्रेजेंटेशन को कैसे चला रहे हैं। या कई बार ऐसा होता है कि वहाँ पे प्रेजेंटेशन को जो है स्लाइड को नेक्स्ट नेक्स्ट करने के लिए एक अलग से बंदा को रखना पड़ता है, मतलब अलग से। लेकिन अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको खुद से जो ये जो है अपने फ़ोन से कनेक्ट करके और ये सारा कुछ आप कर सकते हैं और जो कि बहुत ही अच्छा रहेगा। तो इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपको जो है दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी। पहला दोस्तों ये है वो, ठीक है, पहला दोस्तों आपको जो रिक्वायरमेंट होगा, एक ये सॉफ्टवेयर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे आसूस स्मार्ट गेस्टर, ठीक है। पहला आपको ये जो है इंस्टॉल करना होगा अपने पीसी में। दूसरा जो है आपको अपने मोबाइल फ़ोन में, क्योंकि मोबाइल को आपको कनेक्ट करना है, ठीक है। बस आपको एक बार आपको ये कर लेने के लिए इंटरनेट की ज़रूरत है, उसके बाद आपको कभी भी इंटरनेट की कोई ज़रूरत नहीं है।
आप जो है ब्लूटूथ से कनेक्ट करके आप ये सारा काम कर सकते हैं। हाँ, अगर आपके पास laptop है तो उसमें ब्लूटूथ, जाहिर सी बात है कि उसमें ब्लूटूथ होगा और आप ब्लूटूथ को अपने फ़ोन से कनेक्ट करके ये काम कर सकते हैं। अगर आप डेस्कटॉप यूज करते हैं तो आप जो है मार्केट से एक ब्लूटूथ डोंगल आप खरीद के उसमें कनेक्ट करके उसके बाद ये सारा काम कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ जाना है और मोबाइल में भी आपको एक ऐप्स इंस्टॉल करना होता है जिसका नाम है, मैं आपको यहाँ पे सर्च करके दिखा देता हूँ प्ले स्टोर में, इसका नाम है रिमोट लिंक आसूस। ठीक है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मैंने ये लिखा है रिमोट लिंक आसूस और ये जो आपका फर्स्ट एप्लीकेशन है ये वाला रिमोट लिंक पीसी रिमोट, ये वाला आपको अपने पीसी में इंस्टॉल कर लेना है। जब आप इसे अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लेंगे और उसके बाद आप इसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको मैं हाईलाइट करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पे जो है एक लिंक दिया हुआ है, ठीक है, और ये जो लिंक दिया हुआ है इसी लिंक को आप अपने जो है गूगल क्रोम ब्राउज़र में टाइप करके और फिर जो है इसी लिंक के माध्यम से आप जो है ये आसूस गेस्टर को आप जो है अपने पीसी में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो जब ये दोनों एप्लीकेशन यानी सॉफ्टवेयर जब आपके एक आपके पीसी में दूसरा आपके मोबाइल फ़ोन में जब इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है, चलिए जैसे कि अभी हमारा जो है दोनों सॉफ्टवेयर पीसी में इंस्टॉल है। अब आपको क्या करना है, इसको या तो सेम वाईफाई से अगर आप कनेक्टेड हैं, ठीक है, अगर आप सेम वाईफाई से कनेक्टेड हैं तो वाईफाई यूज करके या आप जो है ब्लूटूथ के द्वारा आप ये चीज़ कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे ब्लूटूथ के द्वारा मैं कर रहा हूँ, तो मैं सबसे पहले अपने फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन कर लेता हूँ यहाँ से, ठीक है, मैं अपना ब्लूटूथ ऑन कर लूँगा अपने, और उसके बाद यहीं पे मैं क्लिक करके रखूँगा थोड़ा देर, ठीक है। उसके बाद हमारे यहाँ पे देखिए हमारा जो है laptop का ब्लूटूथ ऑन है, इसलिए यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है सर्च हो गया है। अगर आपके पीसी का अगर नहीं है तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे सर्च कीजिए ब्लूटूथ। यहाँ पे जैसे ही सिर्फ आप ब्लू लिखेंगे तो यहाँ पे आपको आ जाएगा Bluetooth and other device setting, इस पे आप क्लिक कर लीजिए। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे फ्रेंड, तो इस पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद कर लेने के बाद यहाँ से उसके बाद यहाँ पे प्लस का आइकन है, इस पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे उसके बाद जो है आपका ब्लूटूथ सर्च लेगा आपके फ़ोन का, ठीक है। और सर्च लेने के बाद जो है आप यहाँ से उसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा फ़ोन जो है Oppo A thirty A thirty seven app connected है, ठीक है। तो इसलिए अब मैं इसे कुछ नहीं करूँगा, इसे मैंने कर दिया बंद। तो आप भी जो है इसे कनेक्ट कर लीजिए और इसे आप जो है ये कर लीजिए। आपको यहाँ से इसको क्या करना होगा, पहले एक बार जो है इसे आपको रन कराना होगा, यानी कि ये आपका जो है ये इसका सर्वर है, रिमोट सर्वर है, तो इसको आपको इंस्टॉल करना है और इसको आपको क्या करना है, इसमें रन करवा लेना है। और रन करवा लेने के बाद आपको उसके बाद जो है यहाँ पे क्लिक करना है, उसके बाद सर्च डिवाइस पे क्लिक करना है। सर्च डिवाइस पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका laptop यहाँ पे क्योंकि ब्लूटूथ से कनेक्टेड है तो यहाँ पे सर्च हो जाएगा। जैसे ही यहाँ पे आपका ये सर्च हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे जो है ये धीरे धीरे इसमें कनेक्ट होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ये कनेक्ट होना स्टार्ट हो गया है। अब ये धीरे धीरे हमारे जो है laptop से ब्लूटूथ से कनेक्ट हो रहा है, तो बहुत ही जल्द ये कनेक्ट हो जाता है। तो अब देखिए फ्रेंड, ये हमारा जो है ब्लूटूथ बिल्कुल पूरी तरह से कनेक्ट हो गया है। और जब ये आपका कनेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पे आपको एक माउस पॉइंटर जैसा दिखे। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। दोस्तों हमारा वीडियो भले ही लंबा होता है लेकिन मैं कहीं पे भी कोई चीज़ स्किप नहीं करता हूं और मैं कोशिश करता हूं कि पूरी जानकारी दें ताकि आप जो भी चीज़ें आप यूज करो तो उससे आपको फ़ायदा हो। यानी कि जो चीज़ मैंने बताया वो यूज कर लेने के बाद जो है आप वो चीज़ आप खुद से कर सकें, ठीक है।